आप सभी का स्वागत है। अभी जो मैं आप सभी को बताने वाला हूं बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से सुनिएगा और इंप्लीमेंटेशन कीजिएगा, आप सभी का सिलेक्शन हो जाएगा। कल मेरे से एनटीए के एक बहुत बड़े अधिकारी के साथ बहुत लंबे समय तक बात हुआ। वो कैमरे के सामने नहीं आना चाह रहे थे, मैंने भी फोर्स नहीं किया, ऑफ कैमरा बात हुआ बहुत लंबे समय तक। मेरे मन में बहुत सारे सवाल थे, स्पेशली था कि एनटीए स्टूडेंट्स को लेकर क्या सोचता है। कंक्लूजन मैं आप सभी को बता रहा हूं, इससे आप सभी को बहुत हेल्प मिल जाएगा, सुनिएगा। और हाँ, लास्ट में आप सभी को एक मॉक पेपर के बारे में बताऊंगा, बहुत सारे बच्चे पूछते रहते हैं। शुरू करते हैं। मेरा पहला सवाल उनसे ये था कि हर साल कट ऑफ इंक्रीज कर रहा है, एनटीए इसके बारे में क्या सोच रहा है और एनटीए का 2024 एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा। तो उन्होंने आंसर क्या दिया मैं आपको बता रहा हूं। उन्होंने कहा कि एनटीए इस पे काम कर रहा है और हर साल कुछ ना कुछ हम लोग चेंज यानी बदलाव कर रहे हैं। एक सबसे बड़ा बदलाव था एसर्शन बेस्ड क्वेश्चंस को लेकर। हालांकि इस बात से मैं एग्री कर रहा हूं और आप सभी भी कीजिएगा, पिछले 2-3 सालों में एसर्शन बेस्ड क्वेश्चंस का संख्या बढ़ा है। उनका यह था कि बच्चे प्रैक्टिस अच्छे से करें क्वेश्चन, एनसीईआरटी पर ज़्यादा फोकस करें, चाहे बायोलॉजी हो, चाहे फिजिक्स हो, चाहे केमिस्ट्री हो। मतलब मैं हमेशा आप सभी को कहता हूं कि फिजिक्स और केमिस्ट्री का एनसीईआरटी इंटेक्स और एक्सरसाइज का क्वेश्चन करें, ये आप सभी सुन लीजिए, जरूर कीजिएगा। और बायोलॉजी एक एक लाइन पढ़िएगा, बायो एनसीईआरटी के बाहर आपको नहीं पढ़ना है। एसर्शन बेस्ड क्वेश्चन जरूर लगाइए। कट ऑफ एवरेज कहीं ना कहीं क्वेश्चंस के लेवल ही डिसाइड करेगा। उनका ये भी था, हमने ये भी पूछा कि अभी बहुत सारे चैप्टर्स को रिड्यूस किया गया है, कंपटीशन और भी बढ़ सकता है। तो उनका ये था कि कंपटीशन तो हर साल बढ़ रहा है, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि जो पढ़ाई के बच्चों का स्तर है वो बढ़ रहा है, लेवल बढ़ रहा है, जिस वजह से नंबर बच्चे अच्छे ला रहे हैं। ठीक है, उन्होंने ये भी कहा कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि बबल्स लगाने में गलतियां कर रहे हैं, उनको इस पे और भी काम करना चाहिए। तो ध्यान से बबल जो लगाओ, प्रैक्टिस थोड़ा कर लेना अच्छे से, ताकि कहीं गलतियां ना हो। आप सभी प्रैक्टिस ज़्यादा करो, जो जो मैं आपको बता रहा हूँ इसको फॉलो करो। मैं कंक्लूजन आपको बता रहा हूँ, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करो उतना ही अच्छा है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो महीने तक टेस्ट नहीं देते हैं। उनका ये था, उनका ये होता है कि पहले मैं चैप्टर पढ़ लूँ फिर टेस्ट दूँ। नहीं, आप सभी वीकली टेस्ट दो, इस बात का ध्यान दो, चाहे ऑनलाइन दो या ऑफलाइन। लेकिन ऑफलाइन नीट का एग्जाम होता है तो ज़्यादा फोकस ऑफलाइन पेपर पे आप सभी करना। होप आप सभी समझ में आप सभी को आ रहा है। तो एनसीईआरटी को फॉलो करना है, बायो फिजिक्स केमिस्ट्री। आप सभी को assertion based question, statement based question पे ध्यान देना है। बबल्स सही से लगाओ और जो मिस्टेक्स कर रहे हो वो आप सभी ना करो। कंक्लूजन मैंने आपको बता दी, आप सभी को इतना ध्यान में लेकर चलना है, सिलेक्शन हो जाएगा। और थोड़ा सा कंसंट्रेट करके आप सभी क्वेश्चन करो, ठीक है।
अब मैं आप सभी को बता रहा हूँ, बहुत सारे बच्चे पूछते रहते हैं मॉक पेपर के बारे में। देख लो, मैं हर साल पिछले तीन सालों से आपको एक ही मॉक पेपर सजेस्ट कर रहा हूँ, एडुकार्ट का। बहुत अच्छा मॉक पेपर होता है, प्रॉपर नीट पैटर्न के बेसिस पे बनाया जाता है। तो आप सभी स्टूडेंट्स जरूर ऑर्डर करो, मैंने लिंक दे दिया है। मैं इसके बारे में थोड़ा सा आप सभी को एक्सप्लेन कर देता हूं। बहुत सारे बच्चे जो वीडियो देख रहे होंगे, पिछली बार सॉल्व किए होंगे, तो वो जरूर उनको पता होगा कि हाँ कितना बेहतरीन और कितना आप सभी को बेनिफिट मिला होगा। इस पेपर को सॉल्व करोगे तो प्रॉपर एक्सपीरियंस करोगे कि Neet 2024 का एग्जाम आप अभी बैठकर दे रहे हो, ठीक है, घर में ऑफलाइन। ये जो पेपर बनाया गया है प्रॉपर नीट ऑफिशियली बुकलेट के फॉर्म में बनाया गया है और इसमें आप सभी को ओ एम आर शीट भी दिया जाएगा ताकि पेपर सॉल्व करो और ओ एम आर पे बबल्स लगाओ। अगर आप 20 सेट मंगाते हो तो 20 आप सभी को ओ एम आर पेपर आपको दिया जाएगा। इसमें प्रॉपर क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ एन सी ई आर टी को लाइन बाय लाइन फॉलो किया गया है, तो ध्यान से इसको आप सभी परचेज करो। प्रीवियस ईयर का जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सब कुछ इसमें ऐड किया गया है। Assertion based questions, statement based questions, diagram based questions सब कुछ इसमें डाला गया है। कंप्लीट न्यू पैटर्न को फॉलो किया गया है जो कि 2023 में एनटीए ने फॉलो किया है और जो भी न्यू सिलेबस अपडेटेड है कंप्लीट इसमें उस तरीके से पेपर को बनाया गया है। सेक्शन बी को बहुत रिस्की और बहुत बेहतरीन तरीके से बनाया गया है। आप सभी को बता दूं, प्रीवियस ईयर जितने स्टूडेंट इसको सॉल्व किया था लगभग मैक्सिमम स्टूडेंट्स का 40% मार्क्स ग्रो किया था इस पेपर सॉल्व करने के बाद। मैं आप सभी को इतना ही कहूंगा, इसको ऑर्डर करो ईमानदारी से, ऑनेस्टली के साथ इसको सॉल्व करो। आप सभी पहले कहता हूँ, लिंक दे रखा है, अगर ईमानदारी से सॉल्व करते हो तो 30 टू 40% मार्क्स आपका ग्रो कर जाएगा ये पेपर मंगाने के बाद। इसको सॉल्व करने के बाद 10 सेट भी मंगा सकते हो, 20 सेट भी मंगा सकते हो। कंप्लीट लिंक दे रखा है, आप सभी ऑर्डर करो और आप सभी इसको सॉल्व करना शुरू करो। ये मत सोचो कि एग्जाम के टाइम में मैं मंगाऊंगा तब सॉल्व करना शुरू करो, नहीं, अभी आप ऑर्डर करो। प्रॉपर सिलेबस आपको दिया रहेगा, कौन कौन से सेट में क्या क्या सिलेबस दिया रहेगा बाई पार्ट करके, फुल भी है, आप सभी सॉल्व जरूर करो। बस मैं आप सभी को इतना ही कहूंगा। बाकी कोई भी दिक्कत हो, कोई भी डाउट हो, आप सभी स्टूडेंट्स मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। All the very best.